Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, कोई भी प्रीलिम्स का एग्जाम हो तो कुछ ऐसे डीआई आपके एग्जाम में आ जाते हैं जो बिल्कुल आसान होते हैं। अब गाइस ऐसे डीआई को आइडेंटिफाई कैसे करना है और विद इन टाइम आपको उनको सॉल्व भी करना होता है। दो से तीन मिनट में आप उनको खत्म करके पांच नंबर बहुत आसानी से आप गेन कर सकते हो। तो ये काफी इंपॉर्टेंट डीआई है, केवल आपको ये शो करने के लिए कि आपके प्रीलिम्स एग्जाम में हर एक लेवल का क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो मैं यहाँ पर एक बार ग्राफ की बात करूंगा। एक चीज और आपको बता दूं, current affairs funda mobile application को आप लोग डाउनलोड करोगे तो उसमें Current Affairs की PDF का भी कंप्लीट कोर्स है, जिसमें A to Z detailed current affairs हैं। मंथली बेस पर 500-500 MCQs हैं हर एक मंथ के, तो वो काफी इंपॉर्टेंट है और आप अगर उसको पढ़कर जाते हो तो 100% आपका एग्जाम कवर हो जाता है। ओके, अब जैसे यहाँ पर ये वाला डीआई दे रखा है, आप इसको ध्यान से देखो। यहाँ पर हमें दे रखा है कि study the following graph carefully to answer the given question. इस ग्राफ को पढ़ना है ढंग से, सब कुछ आपके सामने ही दे रखा है। Number of candidate who qualified in the given competitive exams from the six state. अलग अलग सालों में 2000, 2004 और 2005 में छह अलग अलग स्टेट से, P state, Q state, R और S और T और U से आपको डेटा दे रखा है। जैसे अगर मैं P की बात करूं तो P state में 2004 में 520 लोग जो है वो यहाँ पर guys number of candidate qualified हो रहे हैं। ठीक है, अब आप देखो यहाँ पर ऐसे ही आप 2005 का निकाल सकते हो, ये आपका 320 है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इंपॉर्टेंट चीज है गैप। देखो 0, 40, 80, 120। अब जैसे अगर मैं कहूँ ये 0 है, ये 40 है और ये 80 का गैप है, 120 का गैप है, तो इसकी मिड वैल्यू कितनी होगी, 40 और 0, इसके बीच में जो मिड वैल्यू है वो 20 आएगी। 80 और 40 इसके बीच की मिड वैल्यू 60 आएगी, इसकी मिड वैल्यू कितनी आएगी, 100 आएगी। तो ये पता होना आपको जरूरी होता है। कई बार एग्जामिनर क्या करेगा, ये नंबर्स ना देकर वो डायरेक्टली आपको लाइन चेक करवाएगा कि कौन सी लाइन कहाँ जा रही है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होता है, इसमें टाइम थोड़ा सा लग जाता है। और अगर मिड में वैल्यू आ जा रही है, जैसे कि 840 और 880, इसके बीच में मिड में वैल्यू आ गई तो कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी 860। ये आपको समझ में आ गया ना। अब जैसे अगर मैं कह दूं कि 140, 160 है और 200, इसके बीच में क्या वैल्यू आएगी, 180 आएगी ऑब्वियसली। ठीक है, 20 का गैप है ना, इसलिए। ओके, अब आ जाओ क्वेश्चन के ऊपर। तो देखो जैसे पहला क्वेश्चन दे रखा है, what is the average number of candidate who qualified in the given competitive exams from state Q S T U in 2004। मतलब 2004 में जो आपका क्यू एस टी यू से दी गई प्रतियोगी परीक्षा में उत्तीर्ण उम्मीदवारों का औसत पूछा गया। तो इसको ट्रेडिशनल मेथड से मत करना। देखो फंडा तो वही है ना, Q plus S plus T plus U और डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, तो आपका एवरेज निकल कर आ जाएगा। यही कहानी तो हमें यहाँ पर अप्लाई करनी है, लेकिन हम क्या करेंगे, हम जो Q वाली वैल्यू है 2004 की 240 ये और S और T और U, इनमें पूरे पूरे नंबर्स को एक बार में आप देख लो। जैसे 200 है और 600 800 हो गया और 800 1600 और 4 400 2000, तो 2000 आपका ये आ गया, प्लस ये बची वैल्यू कितनी है, जैसे 40 और 20 60 और 40 और 20 60, 120 और है। इसको ओवरऑल जोड़ोगे, कोई लिखना नहीं है, कहीं पर कोई समीकरण नहीं बनाना। ये आपका आ गया 2100।
डिवाइड बाई फोर कर दो, तो कितने बार जाएगा, पांच बार, तीन बार, जीरो आपका आ गया, 530 राइट आंसर आ गया। तो एग्जाम में फास्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा, इनको बहुत तरीके से नहीं करना है, बस आप रचका रचका के राइटिंग प्रतियोगिता में नहीं जा रहे हो, ठीक है। कोशिश करना कि जो भी क्वेश्चंस आपको दिया गया है आप इसको एक बार में देख कर ही सॉल्व करने की उम्मीद रखो, ठीक है, ऐसी कोशिश आपकी होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। देखो ये क्या दे रखा है, what is the respective ratio between total number of the candidate from state T in 2004 and 2005 together and total number of the qualified students from state U in 2004 and। बहुत इजी गाइस क्वेश्चन है। एग्जामर आपसे ये कह रहा है कि भैया हमें ये बताओ कि 2004 और 5 में जो टी की वैल्यू है वो, और 2004 और 5 में जो यू की वैल्यू है, टी और यू का रेशियो बता दो कितना है। तो इसके लिए कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, सीधे देखो टी का टोटल कितना है, यू का टोटल कितना है। ये हुआ आठ पाँच तेरह और चार चार आठ कितना हुआ, तेरह सौ अस्सी ये हो गया ओरल, ये हुआ सात सौ बीस, जीरो आपका वैसे ही खत्म हो गया। दो से काटोगे छत्तीस बार जाएगा, दो से काटोगे इसको छः बार गया और नौ बार गया, फिर तीन से काट दो, तीन से दो बार और तीन बार तेईस हो गया, और तीन से कितने बार गया, एक बार और दो बार, तो तेईस रेशियो बारह, ये कहाँ पर दे रखा है, option number four right answer हो गया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में मिलेंगे, उड़ा देना है बिल्कुल, ठीक है। अब इसको देख लेते हैं एक बार। यहाँ पर गैस जो ये हिंदी है ना, इसको इग्नोर कर देना, ठीक है, मैं आपको समझा दूंगा, ये हिंदी सही टाइप नहीं हुआ यहाँ पर, ठीक है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा एक एक चीज। लिखा है कंबाइनिंग 2004 एंड 2005, 2004 और 2005 को कंबाइन कर लो, 2004 और 2005 को हम यहाँ पर क्या करेंगे, कंबाइन कर लेंगे, ओके। फिर बात की जा रही है कि अगर 75% of the appeared candidate from state R, state R के जो अपीयर्ड कैंडिडेट है उसमें से 75% लोगों ने क्वालिफाई किया है इस गिवन एग्जाम में, ठीक है। 2004 और 2005 को कंबाइन करोगे स्टेट आर से तो ये कितना आ जाएगा, 500 और 160 कितना आ गया, 660 आ गया आपका। अब इसमें यह कहा जा रहा है कि 75% अगर इस एग्जाम में क्वालिफाई कर रहे हैं, ठीक है, तो आप बताओ total number of appeared candidate कितना होगा। गाइस आपको पता होगा ये जो पूरी टेबल दी गई है ये गाइस क्वालिफाइड की ही टेबल दी गई है, अपीयर्ड की टेबल नहीं दी गई है। हमें ये बता दिया गया है कि ये जो आंकड़े आए हैं आर के 500 और 160, 660, ये जो है 75% के बराबर है। तो आप अपीयर्ड कैंडिडेट कितने होंगे, 100% ही तो होंगे, सब कुछ 100% होता है अपने आप में। अगर अपीयर्ड कैंडिडेट 100% है और ये हमें मेंशन कर रखा है कि जो 75% अपीयर्ड कैंडिडेट के होंगे वो क्वालिफाइड कर रहे हैं और क्वालिफाइड का डेटा हमें यहां पर दे रखा है, तो 75% की वैल्यू ये हो गई, 1% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ऑब्वियसली ये हो जाएगा 660 बटे पचहत्तर, सौ परसेंट की वैल्यू यहां पर निकाल दो, इंटू हंड्रेड कर दोगे, यही तो कहानी करनी है। 25 से 4 बार, 25 से 3 बार, अब 3 से कितने बार जाएगा, 220, 220 इंटू चालीस कितना हो गया, 220 इंटू चार कितना हो गया, 880।
देखो ये वाला ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देख लो ये क्या क्वेश्चन कह रहा है। ये यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि number of qualified candidate from state P increase by 15% 2005 to 2006 and by 25% from 6 to 7. If the number of qualified candidate from state P in 2007 is 80% appeared candidate, यहाँ पर भी वही क्वेश्चन है। फिर पूछा है how many candidate appeared from state P for the given competitive exams 2007। Question बहुत आसान है। देखो हमें क्या करना है, 2005 से 2006 के बीच में जो हाइक है वो 15% का है, ठीक है, पी में, तो पी आपका ये हो गया। अब ये देखो कि 2005 में कैंडिडेट कितने दिए गए हैं, 320 दे रखे हैं ना यहाँ पर। तो अगर आप 2006 में डेटा निकालोगे पी का तो वो कितना आ जाएगा, पुराने ईयर का 15% ज़्यादा 115% हो जाएगा। तो 320 का 115% निकाल दो तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 5 से 2 बार और 3 बार चला गया, 5 से 20 बार गया, 23/20 हो गया। 320 का निकाल दो ना तो कितने बार कटा, ये कटा 16 बार, 16 इंटू तेईस कर दोगे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 16 इंटू तीन अड़तालीस, आठ और चार बचा, सोलह इंटू दो बत्तीस सौ चार छत्तीस, थ्री सिक्सटी एट। ये आपको 2006 में पी का डेटा मिल गया, ठीक है। फिर कहानी क्या कह रहा है एग्जामिनर, कह रहा है कि 25% अब हाइक हो गया है 2006 से 7 के बीच में। तो भैया 25% कोई वैल्यू बढ़ जाती है तो वो वैल्यू हो जाती है 125%, ठीक है। जैसे यहाँ पर 15% इंक्रीज हुआ है तो वो 115% हो जाएगा उस वैल्यू का, ठीक है। तो 368 का, 368 का डायरेक्टली 125% निकाल दो। देखो तरीका क्या है कि 368, आप कहोगे सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आई कि आप कैसे 15% को 115% लिख रहे हो, 25% इंक्रीज हो रहा है तो 125 कर रहे हो। देखो जब आप 368 का 25% निकालोगे तो कोई नंबर आएगा। अब उस नंबर में जो अपडेटेड वैल्यू है जो निकल कर आया उसमें 368 जोड़ोगे तभी तो आपका टोटल होगा। तो 368 अपने आप में क्या है, 100% है। निकाल क्या रहे हैं 25%, तो 100 प्लस 25 125%, तो डायरेक्टली निकाल दो ना, इसमें फंसना नहीं है, ठीक है। तो 125% कितना होता है, फाइव बाई फोर होता है। मैं यहाँ पर इसको हटा के फाइव बाई फोर कर देता हूँ, चार से इसको काट दो, बानवे बार आ गया, बानवे इंटू पाँच कर दो, नाइन्टी टू इंटू फाइव कर दो, कितना आ जाएगा, नौ इंटू पाँच पैंतालीस, ये कितना हो गया चार सौ पचास, दो इंटू पाँच दस, चार सौ साठ आ गया। अब यहाँ पर एग्जामिनर हमसे कह रहा है कि अगर जो 2007 में वो 80% appeared candidate from a particular institute, ये कह रहा है कि if the qualified candidate from state P in 2007 is 80% appeared candidate का, तो आप 100% की वैल्यू निकाल दो। गाइस 80% की वैल्यू दे रखी है 460, आप 100 की वैल्यू निकालो, एक की वैल्यू कितनी आ गई, एक की वैल्यू आ गई 460 डिवाइड बाई 80, 100 की निकाल दोगे इंटू हंड्रेड कर दो। यही कहानी है उस पूरे क्वेश्चन में, ठीक है। जीरो से जीरो काट दो, ये पाँच बार जाएगा, ये चार बार जाएगा, इससे इसको काटो चार से तो ये एक बार गया, पंद्रह बार हुआ, एक सौ पंद्रह है, इंटू पाँच कर दो, सौ इंटू पाँच सौ पंद्रह इंटू पाँच पचहत्तर, पाँच सौ पचहत्तर, यही तो है ना, ऑप्शन दे रखा है, option number two right answer हो गया, ठीक है। ये चीज़ है यहाँ पर। चलो एक बार इस क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पर एक और बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है number of qualified candidate from state S in 2005 is what percent less than the number of qualified candidate from state Q in 2005, ठीक है। तो ये कह रहा है कि 2005 में राज्य एस से जो योग्य उम्मीदवारों की संख्या 2005 में राज्य क्यू के उम्मीदवारों की संख्या से कितना प्रतिशत कम है, ये पूछ रहा है। तो अगर मैं देखूं कि ये हो गया आपका एस, और एस में 2005 में कितनी वैल्यू है, ये दिए 380। अब क्यू की 2005 में बता दो कितनी है, क्यू वाली वैल्यू 2005 में है 600। अब आप ये बताओ कि 380 600 में से कम है ज़्यादा है? ऑब्वियसली कम है। कितना कम है? 380 600 में से 220 कम है। लेस परसेंटेज निकालोगे तो 220 कम है किस वैल्यू से? 600 से ही तो परसेंटेज कम है, 600 से ही तो कम है ना 220। तो ये हो गया दो जीरो उड़ा दो छः से, इससे आप डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, छः से तीन बार गया, ठीक है, अठारह, फिर कितना हुआ चार हुआ, चालीस हुआ, छः से छः बार गया छत्तीस, ठीक है, तीन बचा, यहाँ पर दो बचेगा डिवाइड बाई थ्री, तो छत्तीस से ही दो बटा तीन परसेंटेज इसमें दे रखा है, छत्तीस से ही दो बटा तीन परसेंटेज राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो ये आज के क्वेश्चन थे। तो ऐप में और भी बहुत सारे डीआई, बहुत सारे सिटिंग अरेंजमेंट, पजल सब कुछ एक प्लेस पर मिल जाएंगे, तो आप इसको देखें और अपनी तैयारी बेहतर करें। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। और प्लीज गाइस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें जरूर। Thank you so much, have a good day to all of you. Once again we will meet in the next video.